तो भैया कैसे हो आप लोग? और देखो जब भी मूवीज़ से रिलेटेड बात होती है तो एक आर्ग्यूमेंट ज़रूर आता है कि क्या मूवीज़ को सिनेमा में रिलीज़ होना चाहिए या फिर ऑनलाइन रिलीज़ होना चाहिए। और ये आर्ग्यूमेंट तब से बहुत ज़्यादा बड़ा है जब से नेटफ्लिक्स और अमेज़न प्राइम बहुत ज़्यादा ऊपर गए हैं। तो पिछले कुछ दिनों में इससे रिलेटेड बहुत अहम डेवलपमेंट हुई है, जिसके बाद काफ़ी सारे लोग फिफ्टी फिफ्टी हो गए हैं। कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि cinema is going to end in 2021। देखो पिछले कुछ दिनों में हुआ कुछ यूँ कि Warner Brothers ने अनाउंस किया कि भाई उनकी जो 2021 की मूवीज़ हैं वो उनको cinemas में तो रिलीज़ करेंगे, लेकिन उसके साथ साथ सेम डे पे HBO MAX पे भी रिलीज़ करेंगे। इसके बाद वो लोग जो Warner Brothers के लिए काम करते हैं उनमें बहुत ज़्यादा एक शदीद गम और गुस्सा है। इस तरह डायरेक्टर्स इस डिसीजन के बहुत ज़्यादा अगेंस्ट है। क्रिस्टोफर नोलन की मिसाल ले लो, उन्होंने इस डिसीजन को बहुत ज़्यादा बुरा कहा। उन्होंने कहा भाई ये क्या मतलब चीज़ है। और दूसरी बात ये है कि डायरेक्टर्स को पूछे बगैर Studio ने यह डिसीजन लिया, तो ये तो भाई Studio ने बहुत बड़ी खच मारी है। डायरेक्टर्स के साथ पहले मशवरा करते, पहले मीटिंग करते, उसके बाद जो भी डिसीजन लेना था लेते। लेकिन डायरेक्टर्स के गुस्सा होने के पीछे सिर्फ ये रीज़न नहीं है, एक और रीज़न भी है। वो ये है कि जब मूवीज सिनेमा में रिलीज़ होती हैं तब कलेक्शन के लिहाज से पता लग जाता है कि डायरेक्टर्स को कितना पैसा मिलेगा, एक्टर्स को कितना पैसा मिलेगा, परसेंटेज निकल आती है। काफ़ी सारे डायरेक्टर्स और एक्टर्स परसेंटेज के मुताबिक काम करते हैं। अब जब मूवीज़ रिलीज़ होंगी ऑनलाइन तब ये तो कुछ पता नहीं लग सकता कि भाई इससे कितना कलेक्शन हो रहा है, ये चीज़ें तो नहीं ना हो सकती ऑनलाइन पे, इसलिए बहुत सारे डायरेक्टर्स को अपनी भी पड़ी हुई है। तो एक एलिमेंट तो हो गया ये। अब इसके बाद मैं बात करना चाहता हूँ उन लोगों की जो कि बहुत फजूल सा आर्ग्यूमेंट पेश कर रहे हैं। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि भाई मार्वल वाले भी तो शोज ला रहे हैं ना, वो भी तो डिज्नी प्लस पे शोज लॉन्च कर रहे हैं, लोकी आ रहा है, वांडा विजन आ रहा है। तो भाई उन लोगों को मैं पहले से बता देना चाहता हूँ कि मार्वल ने ये डिसीजन अब नहीं लिया, मार्वल ने 2019 में अनाउंस कर दिया था कि ये हमारे शोज डिज्नी प्लस पे रिलीज़ किए जाएंगे। तो अपनी ना कल का इस्तेमाल किया करो। Now let's talk about the cinema. Cinema का क्या फ्यूचर है, सिनेमा इस सारी सिचुएशन से किस तरह से इफेक्ट होगा। देखो talking about the most recent release अभी जो होने वाली है वंडर वुमन, लोग कह रहे हैं जनाब कि वो ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को cinemas में रिलीज़ होगी। बहुत सारी कंट्रीज़ में हो जाएगी, बहुत सारी कंट्रीज़ में नहीं होगी। और इसके साथ साथ HBO MAX पे भी 25 दिसंबर को वंडर वुमन 1984 रिलीज़ हो रही है। देखो भाई, आप सबको पता है 2020 में बहुत ज़बरदस्त किस्म की मूवीज़ आने वाली थी, चाहे आप मार्वल के लिहाज से बात कर लो या डब्ल्यू बी के लिहाज से बात कर लो या पैरामाउंट के लिहाज से बात कर लो, सब स्टूडियोज़ बहुत कमाल कमाल की मूवीज़ मार्केट में उतारने वाले थे। लेकिन क्या हुआ, कोरोना वायरस, कोरोना वायरस हो गया, उसके वजह से क्या हुआ है कि अब दो ऑप्शंस बचे स्टूडियोज़ के पास। या तो वो अपनी मूवीज़ किसी स्ट्रीमिंग सर्विस को बेच दें, राइट्स बेच दें, नेटफ्लिक्स को, अमेजॉन प्राइम को, या फिर अब HBO MAX जिस तरह आ गया है, इनको राइट्स बेचते हैं और ऑनलाइन मूवी रिलीज़ कर दें, या फिर वो इंतज़ार करें कि कब थिएटर्स खुलेंगे और हम इस मूवी को थिएटर्स में रिलीज़ करेंगे। और देखो फैक्ट्स के लिहाज से तो हमें यही पता लगता है कि कोरोना वायरस अभी कोई इतनी जल्दी जाने वाला नहीं है। ये कोई अलग करे ये गलत बात हो जो मैं अभी कर रहा हूँ, लेकिन मे बी ये अगले साल तक भी रहेगा, 2021 भी ऐसा ही गुजरेगा और मे बी 2022 के कहीं मिड में जाके इसका कुछ खात्मा होगा।
तो अगर हम इस बात को देखें तो स्टूडियोज़ तो बहुत मतलब खसारे में चले गए ना। स्टूडियोज़ को क्या होगा कि यार ये ये क्या खर्चा है, हमने मूवीज़ बनाई है। तो इस वजह से Studio ने सोचा कि क्यों ना हम ऑनलाइन मूवीज़ रिलीज़ करते जाते हैं। तो ये अब Studio के लिहाज से तो ठीक है, ठीक हो गया, Studio चाहता है इस तरह कर दें, ठीक है भाई, चाहे उसको डायरेक्टर्स को उस बात से मसला हुआ है, चाहे एक्टर्स को भी मसला हुआ है, लेकिन क्या करें, लास्ट डिसीजन तो उन्हीं का होता है जिन्होंने बनाई है, जिनके बैनर के नीचे मूवी प्रोड्यूस हुई है। तो इसके बाद एक क्वेश्चन ये निकल के आता है कि क्या सच में सच में cinemas ख़त्म हो रहे हैं? देखो भाई, मैंने आपको बता तो दिया है कि कोरोना वायरस की सूरत हाल कितनी ख़राब है और कितने टाइम तक cinemas बंद रह सकते हैं। तो इस सूरत में देखें तो Warner Brothers ने अच्छा काम किया है, मतलब ऑनलाइन देखो यार सुकून से। अब अब मुझे एक बात बताओ, आप लोग खुद ही चाहते हो ना कि आप लोग मार्वल का कंटेंट देखो, पैरामाउंट का कंटेंट देखो, Warner Brothers का कंटेंट देखो, तो ये आपको रास्ता मिल रहा नहीं तो बैठे रहो एक दो साल और, अभी कोरोना वायरस अभी कहीं नहीं जा रहा जो स्टैट्स है उनके मुताबिक। तो अभी के लिए तो ये डिसीजन मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है और मैं इसकी बहुत ज़्यादा हिमायत करता हूँ। लेकिन फ्यूचर के हिसाब से मेरा मैं ऐसा सोच रहा हूँ कि यार फ्यूचर में जब थिएटर्स वगैरह ओपन हो जाते हैं तब ये करना चाहिए कि जो बड़ी मूवीज़ हैं उनको सिनेमा में रिलीज़ किया जाए और जो छोटी मूवीज़ हैं उनको HBO MAX पे रिलीज़ कर दिया जाए या नेटफ्लिक्स को भेज दिया जाए या अमेज़न प्राइम, जो भी मतलब आप करना चाहो वो आप कर सकते हो उसके साथ। लेकिन उसके बाद एक क्वेश्चन और निकल के आता है, क्वेश्चन ये निकलता है कि भाई अगर लोगों को आदत पड़ गई ऑनलाइन मूवीज़ देखने की तो क्या आगे चल के लोग सिनेमा में जाके मूवी देखेंगे? इसका आंसर थोड़ा ट्रिकी है। अगर मैं आपसे पूछूं कोरोना वायरस के टाइम पे आपको दो ऑप्शन दिए जाएं, ब्लैक विडो आप घर बैठ के देख सकते हो ऑनलाइन, ठीक है, चिल करो, पॉपकॉर्न पकड़ो या जो भी आपने बनाया हुआ है पकड़ो भाई, सोफे पे बैठो, मूवी देखो। दूसरा ऑप्शन ये कि कोरोना वायरस में जाओ बाहर, थिएटर में जाके बैठो, अब चाहे वहाँ पे आप सोशल डिस्टेंसिंग रख रहे हो, what ever S O Ps are, लेकिन फिर भी चांसेस हैं। तो इन दोनों में से आप क्या करोगे? क्या आप थिएटर में जाके देखना पसंद करोगे या फिर आप अपनी सेफ्टी को तरजीह दोगे और घर में देखोगे? ऑब्वियसली अगर आप में थोड़ी सी सेंस है तो आप घर में बैठ के देखोगे। तो जब हम एक लंबा अरसा इसी तरह चलते रहेंगे, हमें एक बहुत ज़्यादा मतलब एक बात बताई जाएगी कि भाई हमने घर बैठ के ही फिल्में देखनी है, तो जब सब कुछ ठीक हो जाएगा, नॉर्मल हो जाएगा, cinemas वगैरह रीओपन हो जाएंगे, मे बी तब हमारी प्रोग्रामिंग इतनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी होगी कि हम कहेंगे भाई हम सिनेमा में नहीं देख रहे, रिलीज़ तो हो जानी है नेट पे, तो चलो नेट पे ही देख लेते हैं। तो ये है इस डिसीजन का long term effect और इससे मुझे लगता है कि यार Warner Brothers ने बहुत बड़ी एक खच मारी है, क्योंकि इससे सच में सिनेमा मर सकता है। मतलब खुद ही देखो ना यार, अगर लोग ये डिसाइड करने लग जाएंगे कि जो फिल्म हमने एक तीन चार किलोमीटर दूर जाके देखनी है वो फिल्म अगर हम घर पे बैठे देख सकते हैं सुकून से, ईजी माहौल में, फैमिली के साथ, पैसे भी देने नहीं देने किसी को, तो फिर वो खुद क्या चूज़ करेंगे? वो यही चूज़ करेंगे ना कि हम घर में बैठ के देखते हैं। And let's just think about it for a minute.
ये सोच लेते हैं हम ये बात कि भाई चलो cinemas में मूवी लग रही है, लोग देखने जा रहे हैं, लेकिन जब उनके पास दूसरा ऑप्शन अवेलेबल होगा तब कितनी कलेक्शन हो सकती है सिनेमा से। सपोज कर लो अगर एक कोई सिनेमा, एक सिनेमा, एक थिएटर हॉल एक करोड़ कमाता था, ठीक हो गया, अब आधी उसकी ऑडियंस चली गई घर में, जो घर पे बैठ के देख रहे हैं, तो कितना रह जाएगा? पचास लाख, पचास लाख रह जाएगा या फिर उससे भी कम रह जाए, क्या पता। तो इस चीज़ से सिनेमा को कितना ज़्यादा नुकसान होगा और मे बी थिएटर्स बंद हो जाए और हम एक ऐसे फ्यूचर में जाएं जहाँ पे फिल्में रिलीज़ तो हो रही हैं लेकिन ऑनलाइन रिलीज़ हो रही हैं, और आपका अगर दिल कर भी रहा है कि आप थिएटर में जाके देखो तो भाई थिएटर तो है ही नहीं। So this is why I think कि ये एक बहुत बड़ा मतलब सिनेमा किलर हो सकता है, लेकिन at the same time I think ये नहीं भी हो सकता, क्योंकि जिस तरह मैंने कहा अगर Warner Brothers ये करते हैं कि जो पैंडेमिक टाइम है उसमें हम इस रूल को अप्लाई करते हैं, जैसे पैंडेमिक ख़त्म हो जाएंगे तो बड़ी मूवीज़ सिनेमा में, छोटी मूवीज़ स्ट्रीमिंग सर्विस पे, तब ये एक बहुत अच्छी चीज़ रह सकती है। लेकिन अगर वो इसको throughout the years plan करेंगे कि आगे चल के हमने ऐसे ही करना है, तो बेटा फिर तो सिनेमा के एल लग जाएंगे। मैं बता रहा हूँ भाई, यहाँ पे सीधी सीधी मैंने बात बोल दी। अगर Warner Brothers ये चवल कंटिन्यू रखेंगे ना तो फिर तो सिनेमा के एल लग गए। वीडियो को मैं इस पॉइंट पे कंक्लूड करूंगा कि भाई अभी के लिहाज से ये एक अच्छा डिसीजन है, हम इतना ज़्यादा इंतज़ार नहीं कर सकते कि हम डेढ़ दो साल तक मूवीज़ को डिले होता देखते रहे। लेकिन अगर पैंडेमिक खत्म होने के बाद भी ये चीज़ चलती रही तो Warner Brothers पे
छत्तीस इंच की मल्टीप्लेक्स लानत।
तो ये तो थी मेरी आज की वीडियो। अब आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आप लोग क्या समझते हो, क्या ये डिसीजन अच्छा है, अच्छा है तो किस लिहाज से अच्छा है और इसका long term effect क्या है, वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। जो भी आपकी राय है उससे मुझे ज़रूर आगाह करना कमेंट सेक्शन में। बाकी मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखना। पाकिस्तान जिंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।